हेलो मेरे सीयूईटी एस्पिरेंट, मैं अनु सिंह आपकी मैथ्स की एजुकेटर। I know आप लोगों ने सीयूईटी का 2024 का फॉर्म भर दिया है, प्रिपरेशन भी बहुत अच्छे तरीके से कर रहे हो, मतलब लगे पड़े हो कि हाँ कहीं हो जाए। पर मुझे ये बताओ कि कहीं हो जाए तो क्या आपने सब कुछ मालूम है कि आपको कौन कौन सी कोर्सेज, क्या ऐसा तो नहीं कि जो 60 जो इंपॉर्टेंट कोर्सेज हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको लेना ही चाहिए वो आपने इन कॉलेजेस से ऑप्ट किया है कि नहीं किया है? आई हो सकता है कि आप लोगों ने किया हो, अगर नहीं भी किया है किसी ने तो जैसे ही करेक्शन विंडो फॉर्म ओपन होगा आप प्लीज वहां जाके इन्हें ऑप्ट कर लेना, ठीक है। अब है कौन कौन सी कोर्सेज, देखो सीयूईटी का एग्जाम है, सबको करियर बनाना है कहीं ना कहीं। ये जो तीन साल आप देंगे एक अच्छे यूनिवर्सिटी में, ठीक है, ये आपके करियर में एक मार्क, एक होता है ना स्टार बन के आएगा कि हाँ ये आपने यहाँ से ग्रेजुएशन किया है, उसके बाद आपका करियर एक अलग मोड़ लेगा, ठीक है। ग्रेजुएशन के बाद आप डिसाइड करते हो कि हाँ अब आपको फाइनली क्या करना है, आपका करियर कहाँ स्टेबल होने वाला है। तो ये कोर्सेज आप प्लीज़ इन टॉप यूनिवर्सिटी से चूज करना बिल्कुल ना भूलें। वो टॉप यूनिवर्सिटी कौन कौन सी है सबको पता है, सबका एक ड्रीम कॉलेज है मैम DU. सब DU को टारगेट करते हैं कि हाँ DU टॉप पे है, फिर bhu है, ऐसे करके सारे के सारे कॉलेजेस हमने जो यूनिवर्सिटीज जो है हमारा हमने लेकर आया है। DU है, bhu है, जेएमआई है, आईसीएआर है, जीजीएसआईपीयू है या फिर डीटीयू है, ठीक है। ये सारे यूनिवर्सिटी बताएंगे कौन कौन सी यूनिवर्सिटी है, सारे यूनिवर्सिटी टॉप के हैं। आप इनमें ये कोर्सेज जो रहने वाली है इनको ऑप्ट करना बिल्कुल ना भूलें। मैं पीसीएम मैथ्स की एजुकेटर हूँ तो मैथ्स पढ़ाती हूँ, तो मैं बात करती हूँ पीसीएम। पीसीएम वाले भाई राजा होते हैं, मैथ्स के साथ साथ आप हर जगह कूद सकते हो। आपके पास मैथ्स है, आपने मैथ्स एज ए कॉम्बिनेशन लिया हुआ है डोमेन में, PCM plus GT plus language लिया है, तो आप राजा हैं। आप हर कोर्सेज, मैक्सिमम कोर्सेज और मैक्सिमम यूनिवर्सिटी चूज कर सकते हैं अपने एलिजिबिलिटी के हिसाब से। तो मतलब कहीं ना कहीं मैथ्स वाले राजा होते हैं। बात ये नहीं कहते कि बायो वाले नहीं होते, कॉमर्स वाले नहीं होते, पर उनके पास थोड़े ऑप्शन कम होते हैं, मैथ्स वालों के पास ज्यादा ऑप्शन होते हैं। देखिए कैसे, मैंने हमेशा बोला आप जब भी कोर्सेज के लिए कॉम्बिनेशन ले तो प्लीज फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, अगर मैथ्स के तीन डोमेन, फिर जीटी और साथ में लैंग्वेज जरूर ले, ठीक है। अगर बात करते हैं university of Delhi, top courses यहाँ की बात करते हैं, तो साइंस वाले तो भाई हर फील्ड में कूदेंगे, कॉमर्स में भी जाएंगे और आर्ट्स में भी जाएंगे। तो पहली बात आप क्या कर सकते हो, bsc स्टैटिस्टिक्स ऑनर्स कर सकते हो, bsc केमिस्ट्री ऑनर्स कर सकते हो, bsc मैथमेटिक्स ऑनर्स कर सकते हो, b tech कर सकते हो, bsc कंप्यूटर साइंस कर सकते हो, bsc फिजिक्स कर सकते हो ऑनर्स से, bsc बायोटेक्नोलॉजी ऑनर्स कर सकते हो, bsc बायोमेडिकल साइंस ऑनर्स कर सकते हो, bsc इलेक्ट्रॉनिक्स कर। अब देखो जहां बायो है भाई मैथ्स वाले तो वहां थोड़ा कदम खींचेंगे, क्योंकि अगर आपके पास पीसीएम भी है तो आप बायो वाला भी चीजें कोर्सेज ले सकते हो, ठीक है, वरना बायो वाले थोड़ा आगे आएंगे यहाँ पे। bsc इलेक्ट्रॉनिक्स ऑनर्स कर सकते हो, bsc जियोलॉजी ऑनर्स कर सकते हो, bsc प्रोग्राम अलग अलग है, आप उन सबको ऑप्ट कर सकते हो। ये DU का साइंस वाले जो है, साइंस फील्ड के ये कोर्सेज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब बहुत अच्छे कोर्सेज हैं, आप इनको प्लीज बिना ऑप्ट किए कोर्सेज, मतलब इन कोर्सेज को प्लीज ऑप्ट कर लेना, ठीक है। अब आगे आते हैं, अब आर्ट वाले और साइंस वाले, कॉमर्स में साइंस वाले जिनके पास मैथ्स है वो bcom ऑनर्स ले सकते हैं, bcom बीए इकोनॉमिक्स ले सकते हैं। अब देखो कॉमर्स वाले क्या चूज करते हैं, जो जिनका कॉमर्स बैकग्राउंड ही है वो ये courses BCom honours, BA economics, BBA, BCom programme, BMS, BBA, ठीक है। अब इसमें जिनके पास मैथ्स है वो भी आ सकते हैं, पूरा इक्वली पार्टिसिपेट कर सकते हैं, टक्कर दे सकते हैं जिनके पास मैथ्स है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं आर्ट वाले, art economics honours, BA economics में याद रखिएगा मैथ्स चाहिए होता है अगर आप मैथ्स बैक साइंस बैकग्राउंड से हैं तो। BA political science, political science honours, BA English honours, BA journalism honour, BA psychology honours, BA multimedia and mass communication, ठीक है। यहाँ पर देखो एक एम रह गया है, mass communication, BA sociology honours, BA geography honours और बीए प्रोग्राम, ठीक है। ये आप आर्ट्स के तरफ से आप ये कोर्सेज बहुत अच्छे होते हैं, ठीक है। ये आपको कहीं ना कहीं करियर में बहुत यूजफुल होते हैं। याद रखिएगा ग्रेजुएशन में ऑप्ट किया हुआ जो कॉम्बिनेशन होता है, आगे अगर मान लो किसी को टीचिंग बैकग्राउंड में जाना है, बीटीसी करना है, बीएड करना है, तो आपके ग्रेजुएशन में जो आपने सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन लिया है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, वरना बाद में आपको जाके फिर से बीए bsc करना पड़ता है, ठीक है। चलो आगे आते हैं, मेरा कॉलेज bhu, मतलब मुझे पर्सनली बहुत बच्चों का, मेरा कभी शुरू से ड्रीम नहीं रहा है du जाने का, ठीक है। हमेशा एक bhu देखा, bhu में गई, bhu रही, चौदह साल दिए हमने बनारस को, बनारस से रहे, ठीक है। कल्चर एक अगर आप देखोगे ना तो बनारस में एक कल्चर चलता है। आप जब बनारस एंट्री करोगे आपको लगेगा कि हाँ इंडिया का कल्चर जो है कहीं ना कहीं जिंदा है बनारस में, तो वो है बनारस। अब आपके ड्रीम, ये नहीं कह रहे du खराब होता है, बहुत अच्छी कॉलेज है du, सबकी फर्स्ट प्रायोरिटी होती है, ठीक है। हमारे टाइम में du बनारस में हो तो bhu ही कर लो भाई, ये हमारे टाइम में था, ठीक है। अब यहाँ पे साइंस वाले bsc एग्रीकल्चर ऑनर्स कर सकते हैं, bsc मैथमेटिक्स ऑनर कर सकते हैं, b tech फूड टेक्नोलॉजी कर सकते हैं, b tech in dairy, dairy technology कर सकते हैं, bsc बायो, बायोलॉजी कर सकते हैं, ठीक है। अब इसमें देखिए मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी में भी वर्क कर सकते हैं, एक वोकेशनल कोर्स है, आप ये कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद कॉमर्स वाले जो हैं वो मैथ्स वाले जा सकते हैं, bcom ऑनर्स कर सकते हैं कॉमर्स में, वहां पे ये। आर्ट वालों के लिए क्या है, बी एल एल बी है, बी ए ऑनर्स आर्ट है, ठीक है, B A honours social science है, ये आर्ट वाले, और इनमें मैथ्स वाले जा सकते हैं। और आपको पता है कि bhu में जीटी लैंग्वेज चाहिए, जीटी और लैंग्वेज चाहिए आपको सिलेक्शन लेना है तो साथ में आपका जो भी डोमेन कोर्स हो, सब्जेक्ट्स हो। अब देखिए यहाँ पे जामिया इस्लामिया जो है आपका, जामिया मिलिया इस्लामिया जो कॉलेज है आपका, ये भी बहुत बच्चे यहाँ सोचते हैं कि मैम यहाँ से कर लेते हैं, बहुत अच्छा कॉलेज है ये, ठीक है। अब इसमें आप जो आर्ट वाले हैं वो क्या करेंगे, बीए ऑनर्स, ठीक है, इकोनॉमिक में, बीए ऑनर्स हिस्ट्री में कर सकते हैं। अब बात करते हैं साइंस वाले, ठीक है, bsc chemistry, bsc physics, bsc maths, bsc biology, यही एकदम टू द पॉइंट आप कोर्सेज कर सकते हैं। जिनके पास जो चीजें हैं वो जाके वहां पे ये कोर्स कर सकता है। ये आपका जेएमआई का है, जामिया, ठीक है, मिलिया इस्लामिया का। अब बात कर लेते हैं आपका भाई ये बहुत ही अच्छा कॉलेज है, एक रिसर्च कॉलेज है, ठीक है। Indian Council of Agricultural Research University जो आपका रहने वाला ये ये है क्या, इसमें क्या क्या कर सकते हैं? इसमें bsc एग्रीकल्चर, इसमें bsc ऑनर्स फॉरेस्ट्री, इसमें b tech एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग, इसमें b tech फूड टेक्नोलॉजी कर सकते हैं, इसमें b tech बायोटेक्नोलॉजी कर सकते हैं, इसमें बैचलर ऑफ फिशरीज साइंस कर सकते हैं। अगर किसी को आगे गवर्नमेंट जॉब करना है तो गवर्नमेंट जॉब में भी एक फिशरीज करके एक, अ, डिप्टी कलेक्टर हो सकते हैं, वहाँ पे, अ, इंस्पेक्टर हो सकते हैं, उनमें ये वाली कोर्सेज मांगता है। अगर आपके पास ये कोर्सेज नहीं है तो आप उसमें नहीं जा सकते, इसलिए बहुत कम सीट होता है, तो ये, ये चीज़ भी बहुत कम बच्चे करते हैं। इसमें जाना है तो पीसीएमबी होना चाहिए, अगर आपको जाना है तो पीसीएमबी होना चाहिए, साथ में एग्रीकल्चर लेके पढ़ा है, ठीक है, तब भी चलेगा आपका, ठीक है, साथ में एग्रीकल्चर लेके पढ़ा, ठीक है, लेकिन पीसीएमबी वाले ही जाएंगे यहाँ पे। अब आगे बात कर लेते हैं कौन सा कॉलेज है, ठीक है, गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी, ठीक है, गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी। अब भाई सबको पता है ये इस कॉलेज का इंपॉर्टेंस, यहाँ पे देने वाले सारे CUET एस्पिरेंट को पता है कि क्या इंपॉर्टेंस है इसका, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इसमें कौन कौन से कोर्सेज कर सकते हैं। b tech कर सकते हैं, बीसीए कर सकते हैं, bsc कर सकते हैं, बी फार्मा कर सकते हैं, चार ईयर का bba अलाइन प्रोग्राम कर सकते हैं और चार ईयर का बीकेम, bcom, bcom ऑनर्स कर सकते हैं, ठीक है। सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आप सबको मैं बार बार बोलती जा रही हूँ, पीसीएम साथ में आपका जीटी लैंग्वेज होना चाहिए। चलिए आज आगे आ जाइए, आगे क्या है, दिल्ली टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी लास्ट है, डीटीयू लास्ट यूनिवर्सिटी है ये, ठीक है। यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, बीए ऑनर्स इकोनॉमिक कर सकते हो, bba कर सकते हो। ये सारे कोर्सेज अगर आपने अपने फॉर्म भरते वक्त आपका पीसीएम, जीटी और लैंग्वेज है, ठीक है, अगर आपके पास ये और आपने ये कोर्सेज नहीं ऑप्ट किए हैं इन यूनिवर्सिटी से, तो प्लीज़ करेक्शन विंडो होते ही ऑप्ट कर लेना। अदरवाइज कॉमर्स वाले, आर्ट वाले अपने कोर्सेज के हिसाब से अपनी चीज़ें, अपने कोर्सेज ऑप्ट कर लेंगे इन टॉप यूनिवर्सिटी से। अगर आप CUET एस्पिरेंट हैं और अगर आपने अभी तक कदम नहीं उठाया है तैयारी करने के लिए, बायो का पेपर दिया है, अब शुरू करना चाहते हो चीज़ों को, ठीक है, तो अभी भी लेट नहीं हुआ है। हमने आपके लिए जुनून प्लस बैच लॉन्च किया है। इसमें live class, e books, mock test और चार बुक्स रहने वाले जो हम आपको आपके घर पहुंचाएंगे। पीवाईपी मतलब आपको समझ में आ रहा है, पीवाईक्यूज अभी तक एनटीए ने भी रिलीज नहीं किया, हम आपको वो पहुंचाने वाले हैं विद सॉल्यूशन आपके घर तक, मैक्सिमम कोड के लिए, मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए, ठीक है। बहुत महंगा कोर्स होगा तो आप वहां पे प्लीज अनु ट्वेंटी कोड यूज कीजिए। इंपॉर्टेंस बता देते हैं आप लोगों को। अब किसी को जुनून प्लस के साथ साथ मैम मुझे और भी बैचेज, आने वाली बैचेज लेना है, कोर्सेज लेना है, तो आप देखिए यहाँ पे महापैक जा सकते हैं विथ बुक के साथ, आपको जुनून प्लस बैच मिलेगा ही मिलेगा। सारे जितने भी आपको इसमें बैचेज होंगे वो सारे बैचेज मिलेंगे। यहाँ पे आपको आठ बुक्स मिलेगा जो आपके घर तक पहुंचाएंगे हम आपको, ठीक है। और ऑल अपकमिंग कोर्सेज जो है, ठीक है, जितने भी बैचेज आने वाले होंगे वो सब आपको इसमें मिलेगा। जितने भी बैचेज हैं साइंस को लेके महापैक में सारे बैच मिलेंगे आपको। और मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए अनु ट्वेंटी कोड यूज कीजिए अगर अभी तक आपने यूज नहीं किया है, अगर आपने अभी तक इनरोल नहीं किया है अपने करियर के लिए, इतना तो खर्च कर दो। अब आ जाओ कैसे इनरोल करना है वो देख लेते हैं।
पहला वेबसाइट आप गए अड्डा 247 पे जाओ, यहाँ जाने के बाद ऑल कोर्सेज में जाओ और जुनून प्लस वालों को हमने अभी तक ट्वेल्थ में ही रखा है तो प्लीज स्कूल के ट्वेल्व में जाओ और यहाँ पे सीबीएसई बोर्ड में जाके, ठीक है, जुनून प्लस बैच प्लीज जाओ वहाँ पे। और अभी ये 3569 का है, बाय नाउ पे क्लिक करो और यहाँ पे जाके अनु 20 कोड यूज करो, ठीक है, यहाँ जाके अनु 20 कोड यूज करो, आ जाओ बाय नाउ अनु, अनु 20 कोड। यहाँ पे कोई भी कैपिटल स्मॉल लेटर कुछ भी डाल दो, अनु 20 कोड अप्लाई कर दो, आपको यही कोर्स 3485 का कुछ पॉइंट्स आपके कार्ड में ऑलरेडी होंगे, कार्ड में जाके उस पॉइंट को यूज करो, लगभग लगभग 3400 का पड़ेगा, 3400 का। भाई इतना खा पी जाते हो, घूम लेते हो, अगर करियर को देने की बारी आ रही हो तो क्यों नहीं ले सकते हो, लो और अपना ड्रीम कॉलेज चूज करो, क्योंकि वही आपका ट्वेल्थ आपका करियर नहीं बनाएगा, वो कोर्स आपका जो आप 3 साल करने वाले हो ग्रेजुएशन, वो आपका करियर बनाएगा, ठीक है। ये मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए, ठीक है, अनु 20 कोड यूज करो। और साथ में मैंने जो बताया आपको, यहाँ देख लो, लाइव क्लासेस 300 कुछ टेस्ट सीरीज, 78 ई बुक्स और 4 बुक्स मिलेंगे, ठीक है, जो आपको घर तक पहुंचाएँगे ये बुक्स। अभी तक आपको ये एनटीए में भी आपको ऑनलाइन नहीं मिलेगा। अब आगे आ जाओ, किसी को महापैक लेना है तो वही महापैक की फीचर दिखा देते हैं आप लोग को हम, आ जाओ इधर। महापैक में क्या करना है आपको, यहाँ जाके आपको बस यूजी पीजी एंट्रेंस एग्जाम में जाके CUET ug में जाना है और इस महापैक पे क्लिक करना है। महापैक विथ बुक, बुक साइंस वाला, साइंस में आप जाइए और खुद को यहाँ पे 48, वो देखो वो 34 का पड़ रहा है, 3400 का, ठीक है। यहाँ पे देखो 8 बुक्स जो आपको घर तक पहुंचाएँगे, ती-, 200 कुछ ई बुक्स, 1000 कुछ टेस्ट सीरीज, और ये भाई टेस्ट बिना दिए, मॉक टेस्ट बिना दिए आप कोई भी एग्जाम क्लियर नहीं कर सकते, क्योंकि टेस्ट देते वक्त आपका एक्यूरेसी सही होता है, टेस्ट देते वक्त आपका, जब भी आप मॉक टेस्ट देते हो तो आपका टाइम मैनेजमेंट बनता है, ठीक है। आ जाओ यहाँ आ जाओ, अब बाय नाउ करो, ठीक है। यहाँ जाके आप मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए अनु 20 स्मॉल कैपिटल कुछ भी डाल के आप यहाँ पे करो, आपको यही कोर्स 4688 का लगभग लगभग 4600 का पड़ेगा। तो मुझे लगता है कि आपको कोई भी एक पैक लेके, ठीक है, आप जाइए, अपने प्रिपरेशन को बहुत बेस्ट तरीके से सॉल्व कीजिए, अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कीजिए। मिलते हैं बैच में, अपना ख्याल रखिए, ठीक है। Thank you so much.